हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इस तरीके का डिज़ाइन बनाऊंगी। इसे आप Gents Sweater, बच्चों के स्वेटर, बेबी ब्लैंकेट, Muffler, इस तरीके के किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कीजिए, अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए फंदे सिक्स के मल्टीपल में प्लस टू फंदा एक्स्ट्रा लेनी है। इस डिज़ाइन को बनाना बेहद आसान है और इसका बैक साइड देखिए इस तरह से बनेगा। तो चलिए मैं इसे बनाती हूँ। यहाँ पर मैं ट्वेंटी फंदा ली हूँ, सिक्स के मल्टीपल में एटीन प्लस टू फंदा, तो ये ट्वेंटी फंदा है। फर्स्ट सिलाई सीधी साइड है तो पहला फंदा सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से पैटर्न बनेगा जिसे आपको रिपीट करना है। देखिए एक फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, उसके बाद धागा पीछे करके एक फंदा सीधा। ये देखिए स्टार्टिंग का एक फंदा छोड़ करके ये सिक्स फंदा का डिज़ाइन है जिसे आपको बार-बार रिपीट करना है। फिर से हम एक फंदा सीधा बुनेंगे। देखिए एक फंदा सीधा, उसके बाद धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे करके एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके फोर फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, एक फंदा सीधा। अब लास्ट का फंदा सीधी साइड है इसलिए सीधा बुन लेंगे। सेकेंड सिलाई उल्टा साइड है तो सभी फंदा को उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। इस डिज़ाइन में हर एक उल्टी सिलाई पूरी सिलाई उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। देखिए सभी फंदा को उल्टा बुन लेंगे।
थर्ड सिलाई सीधी साइड है, पहला फंदा सीधा उतार लेंगे। उसके बाद ये सीधा फंदा देखिए बिना बुने हुए उतारेंगे, धागा अपने तरफ करके ये उल्टा फंदा है तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद धागा पीछे कर देंगे और सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। देखिए इस तरह से ये जो सीधा फंदा है उसे हम आगे ले आएंगे, उल्टा फंदा को पीछे कर लेंगे। उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके यहाँ पर टू उल्टा फंदा उल्टा बुनेंगे, वन टू। उसके बाद एक उल्टा फंदा बिना बुने हुए उतारेंगे। देखिए इस तरह से धागा अपने तरफ रखते हुए फिर धागा पीछे कर देंगे और ये सीधा फंदा है तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब जो उल्टा फंदा बिना बुने हुए उतारे थे उसे हम आगे करेंगे पीछे की तरफ से और सीधा फंदा को पीछे कर लेंगे। उसके बाद धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। इसी को रिपीट करना है। यहाँ से देखिए ये सिक्स फंदा जैसे बनाए हैं उसी तरीके से पूरी सिलाई में बुनना है। यहाँ पर सीधा फंदा को इस साइड ले जाना है, इसलिए इसे हम बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके ये उल्टा फंदा है इसे उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा को इस तरीके से आगे ले आएंगे, उल्टा फंदा को पीछे, फिर इसे हम सीधा बुन लेंगे। धागा अपने तरफ करके दो फंदा उल्टा, एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे और धागा को पीछे कर देंगे। उसके बाद सीधा फंदा को सीधा बुन लेंगे और ये उल्टा फंदा को हम आगे ले आएंगे और इसे पीछे। उसके बाद धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा है तो इसे बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके दो फंदा उल्टा, एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा है इसलिए हम इसे सीधा बुनेंगे। फिर उल्टा फंदा जो बिना बुने हुए उतारे थे उसे आगे ले आएंगे और सीधा फंदा को पीछे, धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। लास्ट का फंदा सीधी साइड है इसलिए सीधा बुनेंगे। फोर्थ सिलाई उल्टा साइड है तो सभी फंदा को उल्टा बुन लेंगे।
फिफ्थ सिलाई सीधी साइड है, पहला फंदा सीधा उतार लेंगे। उसके बाद धागा अपने तरफ करके ये उल्टा फंदा है तो इसे उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा बुनेंगे। उसके बाद धागा पीछे करेंगे और सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। जैसे हम थर्ड सिलाई में बुने उसी तरीके से यहाँ पर इसे भी बुनना है। उसके बाद धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा यहाँ पर है तो इसे बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा है तो इसे सीधा बुन लेंगे। उल्टा फंदा को आगे ले आएंगे और सीधा फंदा को पीछे। फिर धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। अब यहाँ पर दो उल्टा फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा सीधा बुन लेंगे। उल्टा फंदा को पीछे की तरफ से आगे ले आएंगे और इसे धागा अपने तरफ करके उल्टा बुनेंगे। यहाँ पर दो उल्टा फंदा है इसलिए उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके सीधा फंदा को आगे ले आएंगे और इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके उल्टा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा सीधा बुन लेंगे। उल्टा फंदा को आगे ले आएंगे। धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुनेंगे। एक फंदा और उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद धागा पीछे करके लास्ट का फंदा सीधा। सिक्स सिलाई उल्टा साइड है तो सही फंदा को उल्टा बुन लेंगे। सेवन सिलाई सीधी साइड है, पहला फंदा सीधा उतार लेंगे। उसके बाद यहाँ पर दो फंदा उल्टा है तो धागा अपने तरफ करके दोनों फंदा को उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करके यहाँ पर देखिए दो फंदा सीधा है तो सीधा बुन लेंगे। धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, जो उल्टा फंदा है उसे उल्टा बुनेंगे और जो सीधा फंदा है उसे सीधा बुन लेंगे।
धागा पीछे करके दो फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, धागा पीछे करके दो फंदा सीधा, लास्ट का टू फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा सीधा। एट सिलाई उल्टा साइड सभी फंदा उल्टा बुन लेंगे। नाइन सिलाई सीधी साइड है तो पहला फंदा सीधा उतार लेंगे, धागा अपने तरफ करके टू फंदा उल्टा, धागा पीछे करके टू फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा। जैसे सेवन सिलाई बुने उसी तरीके से ये नाइन सिलाई बुनेंगे। धागा पीछे करके दो फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, धागा पीछे करके टू फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके लास्ट का टू फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। टेन सिलाई उल्टा साइड है तो सभी फंदा को उल्टा बुन लेंगे। इलेवन सिलाई सीधी साइड है तो जैसे हम यहाँ पर डिज़ाइन बनाएं उस तरीके से यहाँ पर डिज़ाइन बनाएंगे। पहला फंदा सीधा उतार लेंगे, उसके बाद धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा। यहाँ पर देखिए डिज़ाइन बनाना है तो एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, धागा पीछे करके एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर पीछे की तरफ से ये उल्टा फंदा को आगे ले आएंगे और सीधा फंदा को पीछे, धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके दो फंदा उल्टा, धागा अपने तरफ रहने देंगे, एक फंदा उल्टा उतार लेंगे, धागा पीछे करके एक फंदा सीधा, फिर उल्टा फंदा को आगे ले आएंगे, धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके ये सीधा फंदा को आगे ले आएंगे, उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके दो फंदा उल्टा, एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे, धागा पीछे करके एक फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर ये उल्टा फंदा को आगे ले आएंगे, धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। धागा पीछे करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके ये सीधी साइड है इसलिए इसे सीधा बुन लेंगे। ट्वेल्व सिलाई उल्टा साइड है, सभी फंदा को उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। थर्टीन सिलाई सीधी साइड है, पहला फंदा सीधा उतार लेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा सीधा बुन लेंगे और ये जो स्किप किया हुआ फंदा है उसे आगे ले आएंगे और धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। यहाँ पर दो उल्टा फंदा है तो इसे उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके सीधा फंदा को आगे ले आएंगे और इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा है तो इसे सीधा बुन लेंगे। उसके बाद ये बिना बुना हुआ फंदा आगे ले आएंगे और धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। यहाँ पर दो फंदा उल्टा है तो इसे उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करके ये सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करके सीधा फंदा को आगे ले आएंगे। उसके बाद इसे सीधा बुन देंगे। धागा अपने तरफ करके एक फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा पीछे करके एक फंदा सीधा, फिर बिना बुना हुआ फंदा आगे ले आएंगे। उसके बाद धागा अपने तरफ करके इसे उल्टा बुन देंगे। यहाँ पर दो उल्टा फंदा है तो उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा को बिना बुने हुए उतारेंगे। धागा अपने तरफ करके उल्टा फंदा एक उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके सीधा फंदा को आगे करेंगे। उसके बाद इसे सीधा बुनेंगे। लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। फोर्टीन सिलाई उल्टा साइड है तो सभी फंदा को उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे।
फिफ्टीन सिलाई सीधी साइड है। पहला फंदा सीधा उतार लेंगे, उसके बाद एक फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, धागा पीछे करके टू फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, धागा पीछे करके टू फंदा सीधा, धागा अपने तरफ करके फोर फंदा उल्टा, लास्ट का दो फंदा सीधा बुन लेंगे। सिक्सटीन सिलाई उल्टा साइड है तो सभी फंदा को उल्टा बुन लेंगे। सेवनटीन सिलाई सीधी साइड है तो जैसे हम फिफ्टीन सिलाई बुने उसी तरीके से सेवनटीन सिलाई बुनना है और ये फर्स्ट सिलाई भी सेम उसी तरह से बुने हैं। तो यहाँ पर देखिए ये सिक्सटीन सिलाई में दो सिलाई का यहाँ पर डिज़ाइन बना है और दो सिलाई का यहाँ पर, यानी कि ये सिक्सटीन सिलाई में फोर सिलाई का डिज़ाइन है। बाकी आपको सिंपल उल्टा सीधा बुन करके कंप्लीट करना है। ये वन से सिक्सटीन सिलाई बार बार रिपीट होगा। Thanks for watching.